सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और आपके एंड्रॉयड मोबाइल में कुछ इस तरह से आपको एरर देखने को मिलता है जब आप अपना मोबाइल यूज़ कर रहे होते हैं, आपको यहाँ पर एरर आता है सेटिंग्स की कीप्स स्टॉपिंग। आप यहाँ पर जो है दो ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं, ऐप इन्फो, क्लोज ऐप। अब यहाँ पर ऐप इन्फो पर क्लिक करते हैं या फिर क्लोज ऐप पर क्लिक करते हैं। एक बार तो ये एप्लीकेशन जो ये एरर है एक बार क्लोज हो जाता है, फिर से यहाँ पर अपीयर हो जाता है। बार बार आप जो है यहाँ पर इस एरर को देख पा रहे होंगे अपने मोबाइल में अपने, तो यहाँ पर जो है आपको प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं मिला है अभी तक, कैसे इसको दूर करना है। यहाँ पर आपने बहुत कुछ ट्राई कर लिया है, काम भी नहीं कर पा रहे हैं अपने मोबाइल में, तो आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, इस एरर को दूर करने के लिए अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद गाइस आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। ऐप्स में आने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर आना है और यहाँ पर आपको आ, सर्च बार देखने को मिलेगा। आपके पास किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सर्च बार। आपको उसी सेटिंग में आना है जहाँ पर जितने भी एप्लीकेशंस आपकी होंगी आपको देखने को मिल जाएँ। यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन, यहाँ पर आपको सर्च बार में एक बार सेटिंग को सर्च कर लेना है। सेटिंग आ चुकी है, अब आपको सेटिंग को ओपन करना है। देन यहाँ पर आपको सेटिंग का स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर डाटा और क्लियर ऑल डाटा कर लेना है। सेटिंग का क्लियर ऑल डाटा करने के बाद देन आपको आना है बैक। बैक आने के बाद आपको देखना है प्रॉब्लम सॉल्व होती है नहीं, नहीं होती है तो आपको यहाँ पर सर्च करना है गूगल प्ले सर्विस। आपको गूगल गूगल प्ले सर्विस का भी क्लियर ऑल डाटा करना होगा गाइस, ठीक है। यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा और ओके कर देना है। देन आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फाइनली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है ये दोनों काम करने के बाद भी, तो आपको एक लास्ट एंड फाइनल काम करना होगा गाइज। यहाँ पर आपको जो है अपने रीसेट वाली सेटिंग में आना होगा। मैं आप यहाँ पर दिखा देता हूँ। आपको सेटिंग में आने के बाद ऊपर सर्च बार में लिखना है रीसेट। आप यहाँ पर डायरेक्टली फैक्ट्री रीसेट पर आ जाएंगे। फैक्ट्री रीसेट पर आइएगा और यहाँ पर आपको अपना इरेज ऑल डाटा देखने को मिल रहा है। अब आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप जैसे इरेज ऑल डाटा पर क्लिक करेंगे, आई मीन फैक्ट्री रीसेट करेंगे, तो आपका मोबाइल न्यू जैसा हो जाएगा। आपका जितना भी डाटा होगा वो डिलीट हो जाएगा आपके मोबाइल से। तो उससे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल का जितना भी डाटा होगा उसको अपने लैपटॉप या पीसी में डाल लीजिएगा, सेव कर लीजिएगा। यहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट होंगे, फ़ोटो वीडियोज़ होंगे, ऐप्स होंगे, कुछ भी होगा, आप जो है उसको पहले अपने स्टोर कर लीजिएगा पीसी या लैपटॉप में, देन इरेज करिएगा, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि आपका जो सेटिंग से अगर रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो एक मिनट से पहले वो सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस यही इसका सोल्यूशन है। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.